वाइस इस वीडियो में हम बात करेंगी डॉक्टर अम्बीड का सेंटर ओफ एक्सलेंस इंट्रेंस टेस्ट दो हजार तेइस में जो अभी कंडेक्ट हुआ है उसकी आंस्वक्की के बारे में हम डिसकस करेंगे कैसे क्यूशन्स पूछे करें यह एक्टॉली सी यू जो यून यह एक्जाम कंडेक्ट किया जाता है तो उसके क्षिशन से यहां पर नॉन नेगिटिव मार्किंग होती है तो यह लेटिल इंट्रोडेक्शन था अब जैक करते हैं कैसे क्योशन्स थे and क्या उनके correct answer है तो start करते हैं The existence of the gravitational wave was initially predicted by ये किसके द्वारा predict किया गया था कि जो gravitational wave है वो किसने research किया था इसकी भावश्यवानी किसने की थी ये Albert Einstein General Theory of Relativity ये इसका correct answer होगा Second, where is the Indian Laser Inferometer Gravitational Wave Observatory LIGO setup ये हिंगोली महरास्टर में है Which one of the following apex body to coordinate the activities of all institutions involved in rural financing system ये Nabad इसका correct answer है जो Haryana में National Park है वो कितने है with respect to National Park in Haryana There is more than one National Park within Haryana Haryana में दो National Park है एक जजर में है और दूसरा गुड़गाउ में है Second, ये है किस दिन Each day is more or less the same The morning is clear and bright with a sea breeze as the sun climbs high in the sky Heat mounts up, dark clouds form there Rain comes with thunder and lightning But rain is soon over ये every day आपको equatorial पर देखने को मिलती है जो highest peak है हरियाना में वो करोपीक है And this is C In context of energy source of Haryana Which one of the following is correct Haryana में सोड उर्जा पे जो होता है कि कौन से nuclear plant कितने nuclear plant हरियाना में है तो इसके लिए हरियाना में सिर्फ एक nuclear plant है जो कि आप गुरखपूर में देखते हो जो कि फतेहबाद में है Which one of the following related to with the citizen moral sense and their contribution towards society and nation यह आपकी fundamental duties होती है जो आप 51A में देखते है तो इसका correct answer है मौलिक करतव्य Which one of the following statement is correct about the right to education Right to education कैसा right है यह आपका fundamental right होता है एक मौलिक अधिकार है जो internal disturbance आपको मनिपूर में देखने को मिल रही है वो किस के बीच में है कुकी और मित्ती जो ट्राइब है उनके बीच में आपको देखने को मिलती है GST के जो कौन सेल होती है उसके अधिक्स कोन होते है चेयर परसन कोन होते है यह आपके निर्मला सितारमन मिन्स Finance Minister जो होते हैं यूनियन के वही इसके चेयर परसन होते है नेक्स्ट चालुक्य के टाइम पे चाइनीज ट्रैवलर कोन आए थे इसका आंस्वर है इसका करेक्ट आंस्वर है इसके बाद ग्रेंड रेवलिशन के फादर कोन थे MS. स्वामी नाथन एक्चोली उनकी रिसेंट में डेथ हो गई है तो उसके कॉंटेक्स्ट में क्योशन पूछा गया होगा MS. स्वामी नाथन Tracing is method of soil conservation used to ये थोड़ा typical question था इसका आंस्वर है Carry surface run off across land without causing erosion कटाव पैदक बिना किये सतही पर अपवाह को के आर पार ले जाना बूधन मुमेंट किसे related है विनोदफावे, अचारिय विनोदफावे से अनेक बाद, श्यादवाद, एकम, पूरम ये किस के सब्द है, किस धर्म से related है ये जैनिजम से related है Cryogenic engine किस में पाए जाता है किस में यूज होता है जादा तर ये rocket technology में यूज होता है जादा तर तो आप rocket technology यूज कर सकते हैं यहाँ पे जो यहाँ पे आपसे पूछा गया था कि कहाँ पे fresh water की जो order पूछा गया था कहाँ पे कैसे कितना मिलता है तो इसका correct answer होगा option A जिसमें सबसे कम होता है आपको atmosphere में देखने को मिलता है उसके बाद में streams and rivers में दूसरे नमबर पे lakes है और ice, caps and glaciers में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलता है fresh water इसके बाद यह जो करेवा का कस्मीर हिमालय यही एक single correct है तो इसका answer one only रहेगा जो करेवा formation है वो कस्मीर हिमालय में देखने को मिलती है which one of the following fuel causes minimum environmental pollution कौन से जो environmental को कम से कम pollute करता है, कौन सा इंदन ऐसा है इसका correct answer है hydrogen hydrogen इसका correct answer है which one of the following main characteristics of hemophilia hemophilia का main characteristic क्या है यह clot नहीं होने देता है आपको blood को अगर एक बार कट लग जाता है तो bleeding रुकेगी नहीं यह ऐसा है, mitosis is the process by which जो mitosis है, वो कौन सी process है, इसका correct answer C option हो सकता है the chromosomes in the cell nuclei are attached to the spindle before moving to the end of his pulse Central Vista Development Redevelopment Plan Infrastructure Investment Project aims to यह किसके लिए दिया गया था actually बनाये थो उन्होंने parliament है, यहाँ पे Indian Parliament भी लिखा हुआ है and sustainable के बारे में बात की है तो maybe यह भी answer हो सकता है and यह भी answer हो सकता है Living Route Bridge जो है, वो कहां स्थे थे यह आपका मिघाले में है and name of the person is associated with Harika Moment, Harika Moment से कौन जुड़े हुए है, जगनात बौवा यह correct answer है Which of the following is the second longest river of Haryana State, कौन सी Haryana State की दूसरी सबसे बड़ी river है, वो घगर है जो आप answer किये है यहाँ पर पूछा गया 17 October 1940 को क्या हुआ था यहाँ पर जो आपके विन्दभावी है वो फॉस्ट सत्यागरे थे उनको चुना गया था तो यह correct answer है इसके बाद में इस question का answer मेरे को अभी नहीं मिला है मैं आपको in the end या फिर आपको description में इस question का answer में आपको share कर दूँगा आगे write to life with the dignity यह आपका article 21 में देखने को मिलता है समान के साथ जेने का अधिकार GEAC Genetic Engineering Appraisal Committee यह आपकी Ministry of White Technology इसका correct answer नहीं है यह आपको Ministry of Environment, Forest and Climate Change इसका correct answer है Then smart cities mission is operated by इसका एक correct answer नहीं मिला है मुझे Most probably जो correct answer है वो Ministry of Housing and Urban Affairs इसका correct answer होगा जो nature है इनेन economy का वो mixed economy है जो भारतिय अर्थ विवस्ता है उसकी प्रकरती मिस्तरेत है A raise in general level of prices जाएगा उससे भी जो money है वो market में ज्यादा हो जाएगा जिसके कारण demand भढ़ेगी And demand भढ़ेगी तो prices भढ़ जाएगे And increase in population जरूरत भढ़ेगी, demand भढ़ेगी Price increase कर जाएगे तो तीनो रिजन है इसके इसका correct answer is 1, 2, 3 Which is the highest milk producing state in India कौन सा highest milk producing state है हरे इंडिया में तो इसका correct answer है उत्तरपरदेश And second number पे आता है रजस्थान इसका सही जवाब उत्तरपरदेश है आपको जो thorium मिलता है वो कहां से मिलता है इंडिया के अंदर अगर इंडिया के अंदर thorium की बात की जाए तो ये आपको केरला से मिलेगा केरल से thorium मिलता है और अगर uranium पुछा जाए तो वो आपको आंधरपरदेश्य मिलता है And इस question का answer मैं आपको description में provide कर दूँगा वैसे तो जो जापान की economy है वो mainly based है जो fishing culture है जहां पर भी cold wave और hot waves warm wave मिलती है वहीं पर fishing culture बलता है तो उसी का main reason है economy पर Japan की which one of the following state does not have nuclear power plant किसके पास nuclear power plant नहीं है केरला के पास power plant नहीं है nuclear में और sewage canal जो है वो किसके बीच में है Mediterranean Sea और Red Sea के बीच में है हरियाना जो state है वो कब बना था यह 1966 में बना था option A is the correct transfer which of the following is the objective of the smug रहे शिक्षा प्रोग्राम इसका correct first term second term correct है तो option इसका one and two रहेगा यह अभी recent June में इसका कुछ update हुआ है इसके कारण यह आपको question देखने को मिला इसके बाद isotone क्या होते है actually top आप करते हो तो number के basis पे करते हो bar mass के basis पे होता है और इसी से आप निकाल सकते थे यह हो नहीं सकते हैं इसके कारण neutrons के basis पे होता है फिर equation था कि this effect is used in the military to detect enemy aircraft by astrophysists to measure velocities of stars and by doctors to study heart weight and blood flow it is also used by the police to check over speeding of vehicles तो आपको यह doppler effect से देखने को मिलता है और यह वाला जो question है which among the following mechanism explain the transfer of heat energy जो heat energy का transfer है आर्थ की surface से उस lower atmosphere में इसका किस के कारण होता है यह terrestrial radiation स्थली विकी कारण के कारण यह होता है इसका correct answer है जो चंडिकर्ट city है वो किसने बनाया है किसने इसको plan किया है वो ली कार्बीजर है इसका correct answer option A है which of the following sector has the highest share of commercial energy consumption in India industry सबसे जादा यूज करती है commercial energy को then उजवला जो scheme है वो LPG से related है तो to safeguard the health of the women by providing them with a clean cooking fuel जो gas cooking fuel है उसी के लिए यह उजवला scheme है which of the following constituent of a cell nucleus कौन से पार्ट होते हैं एक cell के nucleus में यह तीनों पार्ट होते हैं जो protein होता वो histone की form में मिलता है तो यह तीनों ही पार्ट होते हैं option D is the correct answer for this question then HDI Human Development Index किसने निकाला था किसने डिवलप किया है यह महभूब उलहक इसका correct answer है आप option ही correct answer कर सकते हो In chemistry, octet rule जो octet rule है वो क्या कहता है reactivity series of metal arrangement of the metals in the periodic table arrangement of the electrons in the element तो इसका correct answer है B option arrangement of the elements in the periodic table इसके बाद में जो यह gylam and phyloem से nutrient जो plant में nutrition होता है उसके लिए question है जो gylam होता है वो water को transport करता है and phyloem जो होता है वो minerals और food को transport करता है उसके लिए term है तो यह both A and B is the correct answer for this question हतनी कुंद बेराज जो है वो topic of discussion है can stop at Delhi argue of flooding it is situated on which river यह यमना पे बना हुआ है जो आपका हतनी कुंद बेराज जो dam है वो आपको यमना रिवर पे देखने को मिलता है किस ने लिखा The War of Indian Independence Book The War of Indian Independence Book कि की द्वारा लिखी गई यह V.D. Savarkar की द्वारा लिखी गई थी with reference to the ancient India Nanekhat inscription जो ancient India में जो Nanekhat inscription वो किसे related है वो सत्वाहन से related है Which of the following state has been under the possible effect of the stable burning pollution तो यह Punjab, Haryana and Western उत्तरपर्देश जो पस्चमी उत्तरपर्देश है वो भी इसमें involved है यह इसका correct answer B option रहेगा Then Misty जो है वो किसके लिए वो mangrove forest के लिए है तो इसका आपको correct answer C रहेगा Chennai Detroit एक company है Detroit of India तो वो किस से related है वो automobile से related है जो Chennai में है Recently जो अग सत्तक कुद यह जो वेद साला है यह कहां पर है इसके बारे में question पूछा गया यह आंदर पुर्देश में आपको देखने को मिलेगी इसका correct answer आंदर पुर्देश है जो इस question का answer B मैं आपको description में provide करता हूँ Most probably इसका answer D रहने वाला है जो silt pollution है वो इन सभी से चीजों को affect करता है इन सभी पे impact देखने को मिलेगा rate the following passage यह पैसे के basis पे इसका B answer है बट अभी के लिए भी है कहा कुछ नहीं जा सकता है इसका 62 question है उसका D correct answer हो सकता है and 63 में जो Venn diagram का question है इसका correct answer आपको second मिलेगा which part of the constitution of India declared the idea of welfare state welfare state जो होता है वो आपको DPSP में देखने को मिलता है correct A option रहेगा राज्य की निती नर्देशक सिधान्त में आपको देखने को मिलता है then कुछ आपको reasoning के question देखने को मिलता है फिर आपको से separation of judiciary from the executive executive से judiciary को अलग करते हैं article 50 में तो यह आपको देखने को मिलता है DPSP में DPSP जो की आपका article 50 है इसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर इसका correct answer यह रहेगा A, B, N, C, R brothers actually C जो होते हैं इसमें daughter होता है that's why इसका answer यह नहीं हो सकता और इसका answer C रहेगा 72 का and 73 है यह पैसेज के basis पे इसका correct answer हो सकता है holistic sport system को provide करना बुजुर्गों की देखपाल के लिए श्मग्रह शाहित्य प्रना लेकी आप सकता है यह इसका correct answer हो सकता है Atal innovation mission इसका correct answer है निती आयोग से चलती है किसके अधीन है? Atal 9 प्रवर्तन mission यह निती आयोग के द्वारा है और 21 जून को शूरिये कहा होता है इसके बारे में यह question है तो इसका correct answer रहेगा वो option A रहेगा यह UPSC 2019 का question है जोग्रॉफी में Does not set below the origin at the arctic circle यह arctic circle के blow होता है blow नहीं रहता है तो यह sun इस टाइम पे June 21 को नहीं रहता है आगे आप देखना यह 78 का B option है and 79 G20 की theme क्या थी one earth, one family, one future इसका correct answer है Constitution of India में safeguard one's right to marry the person of one's choice यह किसके अंदर है यह article 21 के अंदर है और जो right to internet है वो भी article 21 में है इसके बाद the global competitiveness report यह कब किसके द्वारा publish की जाती है यह world economic form विस आर्थिक मंच के द्वारा publish की जाती है यह report इसके बाद में कुछ reasoning questions है और इसके बाद में भी यह भी एक UPSC का question रहा है year मुझे याद नहीं है यह charter act पे 1813 के उपर question है जो charter act होता है उसमें चाय की जो monopoly है वो दे दी जाती है और other जो monopoly थी उसे ही रोप दिया जाता है और यह crown के अंडर चला जाता है लेकिन revenue system वो British Parliament के अधिन नहीं रहता है तो यह statement incorrect है बाकि दोनो statement correct है both A and B means A correct option रहेगा A इसमें आप थोड़ा सा 87 में जो back side का उसका front बताया गया है back facing तो इसे आप correct तरीके से पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे south इसका correct answer मिलेगा then 88 का option D इसके बाद में 89 का cloudy night वाले दिन यह UPSC का ही जो previous year question है उसी से ही है यह question इसका correct answer रहेगा clouds reflect back earth radiation बादल पृत्वी के विकिकरन को वापस प्रावर्त करते हैं यह इसका correct answer रहेगा then जो 91 question है उसका COD में कोई भी हो सकता है दोनों की एक ही value है तो इसमें कोई भी value हो सकता है एंड जो आपके 92 question है most probably इसका 1,2,3 correct answer है तीनों ही इसके correct answer है but I will check it again मैं आपको description में यह information दे दूँगा एंड इसके बाद में the well known paintings बानी थानी belongs to यह किससे बिलॉंग करती है यह किर्शनगर्ड जो school है painting का उससे बिलॉंग करती है जो next question है कि Delhi के साथ जो longitude में आती है वो कौन सा जगह है तो वो आप बैंगलूरू होती है वो same latitude पे लाई करती है longitude पे तो उसके according answer होगा उसके बाद में जो 1935 का Government of India Act है तो रेजिडिरी पावर जब बच्ची हुई पावर है वो किसको दी जाती है गौर्नर जेनरल को दी जाती है जो इसका big option correct answer हैगा 1920 में किसक का नाम बदल कर सवराज सभा रख दिया गया था All India Home Rule League अखिल वारती होम रियूल लीग का नाम बदल कर सवराज सभा कर दिया था V.C.L.T.P. कुशन देखने को मिला है या आप कह सकते है कि Canada का जो अभी relation चल रहा है उसके context में है तो most probably इसका answer हो सकता है कि यह states written होता है and governed either by international और domestic law maybe इसमें doubt है correct हो भी सकता है incorrect भी हो सकता है तो option D maybe इसके बाद में जो आपका ozone layer होती है वो किस atmosphere कौन से layer में मिलेगी atmosphere की यह question आप से पूछा गया है यह आपको stratosphere में मिलेगी option C is the correct answer और जो methane produce होती है nitrogen oxide के साथ nitrogen oxide के साथ वो किस में produce होती है कौन से agriculture crop में produce होती है तो इसका correct answer है B option जो कि धान means rice में आपको देखने को मिलता है this is all about the examination और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like this video and subscribe this YouTube channel मिलते हैं एक नई वीडियो में इसी YouTube channel पर thank you for watching this video and giving it time please like किजेगा वीडियो को and thanks for all